गजा में जो हाल है उसका यहाँ बैठकर हम जो कुछ भी बयां करते हैं उस दुख तकलीफ का वो आधे का आधा भी नहीं है। गजा की हालत पर अब लगभग हर मुल्क परेशान है। खुद इजराइल तक में जगह जगह विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं और वहाँ जारी इस हिंसा पर इसी सप्ताह सऊदी अरब के प्रिंस तुर्की अल फैसल ने अमेरिका स्थित ह्यूस्टन की राइस यूनिवर्सिटी में अमेरिकन लोगों के बीच एक ऐसा बयान दिया जो इस मामले में सऊदी शाही परिवार के दूसरे आला मेंबरान के बयानों के मुकाबले थोड़ा गैर मामूली तौर पर समझा जा रहा है। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक प्रिंस तुर्की अल फैसल ने कहा कि इस पूरे मामले में कोई भी हीरो नहीं है और अगर कोई हीरो है तो वो हैं पीड़ित लोग। लेकिन उन्होंने हमास को भी आड़े हाथों लेते हुए कहा, हमास की हरकत उस नियम के खिलाफ थी जिसमें आम नागरिकों को नुकसान पहुँचाने पर पाबंदी थी। अधिकांश लोग जो मारे गए या फिर जिनको हमास ने अगवा किया वो आम नागरिक थे। तुर्की अल फैसल एक सीनियर और एक तजर्बेकार राजनेता जिन्हें सऊदी में बहुत ही एहतराम से देखा जाता है, उनका ये बयान इस पूरे मामले में सऊदी की सोच और गजा को लेकर उनके भविष्य में उठने वाले कदम की तरफ इशारा भी करता है, क्योंकि इजराइल की सऊदी खुली तौर पर जो आलोचना है पहले कर चुका है, उसने हमास के जरिए इजराइल पर किए गए हमले को भी गलत ठहराया था। बीते दिनों में हम देख सकते हैं कि गजा के खिलाफ इजराइल की जवाबी कार्रवाई को लेकर अरब मुल्कों में काफी नाराजगी देखी जा रही है। प्रिंस तुर्की का ये बयान काफी सधा हुआ नजर आ रहा है और उन्होंने जो पॉइंट उठाए उसमें एक खास बात हम आपको बताते हैं। उनकी दी गई स्पीच का वो हिस्सा भी हम आप, आपको बताते हैं जो बेहद खास था। प्रिंस तुर्की ने कहा कि 7 अक्टूबर को जब हमास ने हमला किया इजराइल पर, तब अमेरिकन मीडिया ने अपने चैनलों पर दिखाया था बिना उकसावे वाला हमला। जी जी हाँ, यही एक वो लफ्ज थे जो अमेरिकन मीडिया में बार बार दिखाए जा रहे थे, बिना उकसावे का हमला। इस पर प्रिंस का क्या कहना है, क्या सोचना है, उन्होंने अपने स्पीच में क्या कुछ कहा वो अब हम आपको बताते हैं। उन्होंने कहा कि ये सोचने वाली बात है कि फिलिस्तीन में पिछले सत्तर सालों से इजराइल जो कुछ कर रहा है उसके बाद भी उकसावे के लिए और क्या बच जाता है। आ, हम इस पर यही आपको बताना चाहते हैं कि उन्होंने जो बात कही उसमें लॉजिक बहुत था। ज़ाहिर सी बात है कि उकसावा क्या होता है, जब कोई आपको पोक करता रहे करता रहे और उसके बाद आप आ, कहते हैं ना एक्शन का रिएक्शन, तब इसी बात को लेकर उन्होंने यहाँ पर तंज किया। हम इसको तंजिया लहजे में कहेंगे। और सबसे अच्छी बात यह कि अमेरिका में खड़े होकर खुद ये वो बात कर रहे थे। तो इसराइल फिलिस्तीन के लोगों के साथ जो कुछ हो चुका है क्या वो काफी नहीं? ये उन्होंने सीधा सीधा कहा कि भाई इतने टाइम से वो पोक कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, तो एक्शन का रिएक्शन तो होगा ही ना। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि फिलिस्तीन में फौज जो कब्जा किए हुए वहां पर बैठी हुई है, जो लोग वहां रहते हैं उन्हीं की जगहों पर फौज मुसल्लत रहती है, उनके सर पर टंगी रहती है। तो ऐसे में उन लोगों को हक है कि वो अपनी कब्जे वाली जगह के लिए लड़ें, अपनी बात रखें, अपनी आवाज उठाएं। सोचिए ये सब बातें सऊदी के प्रिंस तुर्की अल फैसल ने अमेरिका में खड़े होकर अमेरिकन्स के बीच कही। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि पश्चिमी मुल्कों के जो राजनेता हैं फिलिस्तीन के हाथों इजरायलियों के मारे जाने पर उन्होंने खूब आंसू बहाए, खूब आंसू बहाए। लेकिन जब इजरायली लोग अब फिलिस्तीनियों को मार रहे हैं, वहां पर हम कहेंगे कि नस्ल कशी चल रही है, हिंदी में नरसंहार जिसे कहते हैं, वो चल रहा है, बावजूद इसके वो एक जरा भी दुख जाहिर नहीं कर रहे हैं। ये एक हिपोक्रेसी है। ये एक तरीके से उन्होंने तंजिया लहजे में बात वहां पर साफ कर दी। तो यहाँ प्रिंस तुर्की अल फैसल ने इस बात का सबूत दिया कि वो मानवता को ऊपर रखते हैं और सच्ची खरी बात करते हैं। खैर, आपका क्या कुछ कहना है तुर्की अल फैसल के इस बयान को लेकर, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो देखते रहिए The Nation सच के साथ।